24 सितंबर है और 24 सितंबर में राष्ट्रीय मींस कम मेरिट डे परीक्षा का पूरे भारतवर्ष में आयोजन किया गया है, जिसमें हम देखेंगे इस परीक्षा में कक्षा आठवीं में उत्तीर्ण अध्ययनरत छात्रों, छात्राओं के द्वारा यह परीक्षा ली जाती है, जिसमें इस योग्यता परीक्षा में सफल होने पर, पास होने पर, उत्तीर्ण होने पर उन्हें प्रतिवर्ष बारह हज़ार की छात्रवृत्ति जो है राष्ट्रीय छात्रवृत्ति उनको दी जाती है, जिसमें दो भाग में परीक्षा ली जाती है और दोनों भाग में नब्बे नब्बे प्रश्न होते हैं और नब्बे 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 अंक के ही प्रश्न होते हैं। तो इसी के अंतर्गत हम देखेंगे मॉडल आंसर 24 सितंबर 2023 में जो संपन्न हुई परीक्षा है, भाग सेकंड शैक्षिक योग्यता। तो इसी के अंतर्गत विज्ञान में हम देखेंगे मॉडल आंसर। हम यहाँ पर क्वेश्चन बड़ा होने के कारण समय ज़्यादा लगेगा, इस, इसके कारण हम इन आंसरों के मात्र सही आंसर में हम ध्यान केंद्रित करेंगे। ऑप्शन तो दिए हुए हैं चार चार, लेकिन सही जो ऑप्शन है हम उस पर ध्यान केंद्रित करेंगे। तो आइए हम प्रश्नों को मॉडल आंसर में देखेंगे। इससे पूर्व अगर आपके द्वारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया तो कृपया कर चैनल को सब्सक्राइब कर लाइक एवं शेयर जरूर करें, जिससे कि हमारे आने वाली हर महत्वपूर्ण वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। तो बच्चों हम देखेंगे विज्ञान के अंतर्गत निम्न निम्न में से कौन सा विटामिन आंखों को स्वस्थ रखता है, तो इसके लिए सही आंसर है विटामिन ए, बी इसका सही आंसर आ जाएगा। दूसरा प्रश्न, निम्न में से कौन सा अभाज्य जन्य रोग आयोडीन की कमी से होता है, तो घेंघा रोग होता है, इसका सही आंसर ए आ जाएगा। तीसरा प्रश्न है, वह प्रक्रिया का क्या नाम है जिसके द्वारा कपास से बीजों को हाथों द्वारा पृथक किया जाता है, तो औंटना कहते हैं इसको, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद है, निम्न में से कौन सा पराभासी पदार्थ का उदाहरण है, तो पराभासी पदार्थ का उदाहरण बी, इसमें कांच सही आंसर आ जाएगा। इसके बाद देखेंगे प्रश्न पाँच, पत्ते के उस भाग को कहते हैं जिसके द्वारा वह तने से जुड़ी होती है, तो पर्णवृंत कहते हैं इसको, डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पुष्प के केंद्र में स्थित आंतरिक भाग को क्या कहते हैं, तो इसको स्त्री केसर कहते हैं, ये इसका सही आंसर आ जाएगा। इसके बाद देखेंगे गर्दन तथा सिर को जोड़ने वाली संधि क्या कहलाती है, तो धुराग्र संधि कहलाती है, ये इसका सही आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न देखें हम, जन्म के समय मानव कंकाल में लगभग कितनी अस्थियां होती है, तो ए इसका सही आंसर हो जाएगा 206 हड्डियां होती है। मा अगला प्रश्न है, मानव मेरुदंड कितनी कोशिकाओं का बना होता है, तो 33, बी इसका सही आंसर आ जाएगा। अगला है, लोलक की गति किस प्रकार की गति का उदाहरण है, तो आवर्ती गति का उदाहरण है, डी इसका सही आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न है, पत्ती की सतह पर उपस्थित सूक्ष्म छिद्रों को क्या कहा जाता है? तो रंध्र कहा जाता है, ये इसका सही आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन एक परजीवी पौधों का उदाहरण है जो पादप परपोषी को अमूल्य पोषक तत्वों से वंचित कर देता है? तो अमरबेल इसका सही आंसर हो जाएगा ए। इसके बाद अगला प्रश्न है, उस पोषण प्रणाली को क्या कहा जाता है जिसमें जीव किसी मृत या विघटित जीविक के पदार्थों से पोषक तत्व प्राप्त करता है? बी इसका सही हो जाएगा मृत जीवी। इसके बाद देखेंगे अगला प्रश्न है, जीवाणु राइजोबियम चना, मटर, मूंग, सेम तथा अन्य फलीदार पादपों की जड़ों में रहकर उनमें किस की आपूर्ति करते हैं? तो नाइट्रोजन की आपूर्ति करते हैं, सी इसका सही आंसर आ जाएगा। पंद्रहवा प्रश्न है, मानव शरीर में छोटी आंत लगभग कितनी लंबी होती है? तो यहाँ ए इसका सही आंसर है छः दशमलव पाँच मीटर लंबी होती है। अगला प्रश्न है सोलहवा, निम्न में निम्न में कौन सी मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है? यकृत, सी इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न है, रूमिनेट जुगाली करने वाले पशुओं में आमाशय कितने भागों में बटा होता है? चार भागों में बटा होता है, डी इसका सही आंसर है। इसके बाद देखिए आप, पश्मीना शालें किस पशु के कोमल बालों से बनाई जाती है? कश्मीरी बकरी, बी इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न है, सभी प्राणियों को किस रूप में समूहीकृत किया गया है? तो विषमपोषी, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। बीसवां प्रश्न है, मानव शरीर का सामान्य ताप कितना होता है? तो मानव शरीर का सामान्य ताप जो है सैंतीस अंश सेंटीग्रेड होता है, डी इसका सही आंसर आ जाएगा। फिर अगला प्रश्न है, एसिटिक अम्ल निम्न में से किसमें पाया जाता है? तो सिरका में पाया जाता है, सी इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर है, चींटी के डंक में से निम्न में से कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो फार्मिक अम्ल पाया जाता है, बी इसका सही हो जाएगा। तेईसवां प्रश्न है, बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो सोडियम कार्बोनेट इसका नाम रासायनिक नाम है, बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखें हम, तो कोई मांसाहारी जंतु जिनके शरीर पर धारियां होती है अपने शिकार को पकड़ते समय बहुत तेज़ी से भागता है, इसके पाए जाने की संभावना निम्न में से किस क्षेत्र में होगी? तो यहाँ पर डी आ जाएगा, उष्णकटिबंधीय वर्षावन क्षेत्र में। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा विकल्प उष्णकटिबंधीय क्षेत्र का सर्वश्रेष्ठ सबसे अच्छा उदाहरण वर्णन करता है? तो गर्म और आर्द्र, इस ये इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर अगला है, निम्न में कौन सा प्राणी सबसे तेज चाल को प्राप्त कर सकता है? तो बाज, ये इसका सही आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस वैज्ञानिक ने सबसे पहले देखा कि जब भी किसी तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती तो उसके पास रखी चुंबकीय सुई में विक्षोभ होता है? तो सी इसका सही आंसर हो जाएगा, हैंस क्रिश्चियन ओस्टर्स इन्होंने देखा था। अगला प्रश्न है, वाहनों के पार्श्व दर्पणों साइड मिरर में किस प्रकार के दर्पणों का प्रयोग किया जाता है? तो उत्तल, ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बिंब से बड़े साइज का आभासी प्रतिबिंब निम्न में से किसके द्वारा बनाया जाता है? ए अवतल दर्पण के द्वारा बनाया जाता है। तीसवा प्रश्न है, रोहन अपने प्रतिबिंब को समतल दर्पण में देख रहा है। दर्पण तथा उसके प्रतिबिंब के बीच की दूरी चार मीटर है। यदि वह दर्पण की ओर एक मीटर चलता है तो रोहन तथा उसके प्रतिबिंब के बीच की क्या दूरी होगी? तो तीन मीटर की होगी। ये इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी एक फसल खरीफ की फसल नहीं है? तो खरीफ की फसल क्या नहीं है इसमें? मक्का नहीं है, बी इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर निम्न में से कौन सी बीमारी विषाणुजन्य नहीं है? तो यहाँ पर सी सही आंसर हो जाएगा, इन्फ्लुएंजा। फिर निम्न में से किसके उत्पादन में खमीर का प्रयोग किया जाता है? तो अल्कोहल का, बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, संचारी रोगों का सबसे आम वाहक निम्न में से किसको माना जाता है? मक्खी को, ए इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर है, रेयान रेशा किससे प्राप्त किया जाता है? लकड़ी की लुगदी से, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखेंगे हम सामाजिक विज्ञान, ये तीस प्रश्न यहाँ पर हो जाते हैं पूर्ण। अब इसके बाद में पैंतीस प्रश्न यहाँ पर पूर्ण हो जाते हैं। इसके बाद देखेंगे आप सामाजिक विज्ञान छत्तीसवां प्रश्न से, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? सोलह सौ ईस्वी में हुई थी, सी इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में लागू की गई थी? तो बी इसका सही हो जाएगा, लॉर्ड कॉर्नवालिस। अगला प्रश्न है, अठारहवीं शताब्दी में भारतीय नील की मांग बढ़ जाने के कारणों में से इनमें से कौन सा कारण नहीं था? तो ये आ जाएगा ब्रिटेन में औद्योगिकरण न होना, औद्योगिकरण होना। अगला प्रश्न है, बैगा जनजाति के लोग स्वयं को क्या मानते थे? तो बी इसका सही आंसर हो जाएगा, जंगल की संतान मानते थे। अगला प्रश्न है, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ था? बी अठारह सौ सत्तावन में हुआ था, इसका सही आंसर। फिर अगला प्रश्न है, भारत में अंग्रेजी शिक्षा प्रणाली किसने प्रारंभ की थी? तो लॉर्ड मैकाले ने की थी, ये इसका सही आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न है, बंगाल का विभाजन कब हुआ था? उन्नीस सौ पाँच में हुआ था, डी इसका सही आंसर आ जाएगा। शांति निकेतन को स्थापना किसने की थी? रविन्द्रनाथ टैगोर ने की थी, बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, निम्न युग्मों को सम्मिलित कर सही विकल्प चुनिए। यहाँ पर दिया हुआ है कबीर, गुरु नानक, सूरदास, तुलसीदास, रामचंद्र, उनके सामने रचित ग्रंथ लिखा है, तो इसका सी सही आंसर दे देंगे। ये ये सी वाला जो है इसका सही आंसर है। जगन्नाथ मंदिर पुरी भारत के किस राज्य में स्थित है? उड़ीसा में है। बी इसका सही आंसर हो जाएगा। कवि कल्हण द्वारा रचित कश्मीर के राजाओं का इतिहास बताने वाला संस्कृत काव्य है। सी रजत राजतरंगिणी, राजतरंगिणी यहाँ पर सही आंसर है। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रगान जनगण मन के रचयिता कौन है? तो रविन्द्रनाथ टैगोर, सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पृथ्वी की ठोस पपड़ी या कठोर ऊपरी परत को क्या कहते हैं? स्तरमंडल कहते हैं, तो सी इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर है, निगम निम्न युग्मों को सुमिलित कर सही विकल्प का चयन कीजिए। तो इसमें हम देखेंगे तापमापी, बैरोमीटर, रेन गेज, बात दिग्दर्शी, सेकंड वाला जो है इसमें सही सम्मिलित हो जाएगा, सही वाला आंसर। तो इसके बाद देखेंगे हम वायुमंडल की वह परत जिसमें हम सांस लेते हैं कहलाती है क्षोभ मंडल कहलाती है, डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न में भारत के उत्तरी क्षेत्र की गर्म एवं शुष्क स्थानीय पवन को कहते हैं, लू कहते हैं, ए इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर बावन में भूकंप मापने का यंत्र है सिस्मोग्राफ, सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सूर्य व चंद्रमा के शक्तिशाली गुरुत्वाकर्षण बल के कारण पृथ्वी की सतह पर क्या होता है? ज्वार भाटा होता है, बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सामान्यतः गर्म महासागरीय धाराएं उत्पन्न होती है, बी भूमध्य रेखाओं के निकट। अगला प्रश्न, विश्व का सबसे बड़ा नदी बेसिन है अमेजन बेसिन, ये इसका सही आंसर। निचले इलाके किसके लिए अति संवेदनशील होते हैं? बाढ़ के लिए, सी इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल क्या है? सहारा मरुस्थल, सत्तावन प्रश्न का ए इसमें सही आंसर हो जाएगा। अगला है अट्ठावन प्रश्न, निम्न में से कौन सा कथन प्रकृति के संरक्षण के अनुकूल नहीं है? तो खरीदारी के पश्चात पॉलीपैक को फिर से उपयोग करना, सी इसका सही आंसर। फिर भारत के लोहे अयस्क के उत्पादन राज्यों में से किस राज्य में सर्वाधिक उत्पादन होता है? कर्नाटक में होता है, डी इसका सही आंसर है। एक राष्ट्र के संविधान में शामिल है सी दोनों ए और बी, सी वाला जो है ए और बी सही है। इसके बाद में देखिए, किसी लक्ष्य या सिद्धांत को उसके सबसे शुद्ध या सर्वश्रेष्ठ रूप में कहा जाता है आदर्श, बी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न है, यदि किसी कारखाने में तेरह वर्ष का बालक कार्य कर रहा है तो उसे क्या कहेंगे? बाल श्रम कहेंगे, सी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न है तिरसठवां, निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? तो संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है, डी इसका सही आंसर है। फिर आम चुनाव में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ईवीएम का प्रयोग सर्वप्रथम कब किया गया था? 2014 में किया गया था, सी इसका सही आंसर है।
इसके बाद देखेंगे अगला प्रश्न है, ऐसे लोगों का समूह जो संसद द्वारा बनाए कानूनों को लागू करने के लिए मिलकर कार्य करते हैं कहलाती है, कार्यपालिका कहलाती सी इसका सही आंसर हो जाएगा। छठवां अगला प्रश्न है, देश के किसी नागरिक को ऐसा लगता है कि उसके मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हुआ तो वह इनमें से किसकी शरण में जा सकता है? न्यायालय की शरण में। सी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा जल संबंधी रोग है? हैजा, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न का उत्तर देखें, जन सुविधाओं के लिए सरकार को धन कहाँ से प्राप्त होता है? तो ये लोगों से वसूला गया आयकर के द्वारा प्राप्त होता है। फिर अगला प्रश्न देखें हम, तो बाल श्रम के विरुद्ध कानून लागू किया गया था, कब किया गया था? बी 2006 में। मध्य प्रदेश में किस नदी के तट पर कुंभ मेला लगता है? क्षिप्रा नदी के नदी के तट पर लगता है, इसका सही आंसर डी। इसके बाद देखेंगे गणित के अंतर्गत हम प्रश्नों को, इसमें भी 20 प्रश्न रखे गए हैं। तो यहाँ पर देखें, यदि x बटे अंडर रूट दो सौ छप्पन बराबर अंडर रूट छः सौ पच्चीस बटे एक्स हो तो एक्स का मान होगा, तो यहाँ हम डी पच्चीस सही हो जाएगा। इसके बाद देखिए अगला, यदि ए धन बी धन सी बराबर पी और एक बटे ए धन एक बटे बी धन एक बटे सी बराबर जीरो हो तो ए का वर्ग दो, बी का वर्ग दो, सी का वर्ग का औसत होगा। तो यहाँ पर देखेंगे पी का वर्ग दो बटे तीन ये हो जाएगा। इसके बाद यहाँ हम देखें अगला, राजू की वर्तमान उस उम्र क्या होगी? उसकी उम्र की तीन वर्ष पूर्व एवं तीन वर्ष बाद की उम्र की गुणनफल बहत्तर है, तो यहाँ पर हम सी अठारह वर्ष हो जाएगी। इसके बाद देखेंगे दो अंश धन तीन अंश कोष्टक में है, ये गुणित चार अंश का मान होगा, तो यहाँ पर सी सी जो है चार होगा। अगला प्रश्न है, जीरो दशमलव एक का एक प्रतिशत होगा, तो यहाँ पर सी जीरो दशमलव एक होगा। फिर इसके बाद अगला प्रश्न देखें हम, अंडर रूट दस धन अंडर रूट पच्चीस धन अंडर रूट एक सौ आठ धन अंडर रूट एक सौ चौवन धन दो सौ पच्चीस का मान होगा, तो यहाँ पर सबका मान एक होगा। इसके बाद देखेंगे अगला प्रश्न हम, किसी त्रिभुज के लंब समद्विभाजकों के प्रतिच्छेदन बिंदु को कहा जाता है अंत केंद्र कहा जाता है। इस तरह हम इनके प्रश्न को हल कर लेंगे। अगला प्रश्न है, एक वर्ग का क्षेत्रफल एक्स वर्ग इकाई और उसका परिमाप भी एक्स इकाई है तो एक्स का मान होगा, तो सी इसका सोलह इकाई होगा। अगला प्रश्न देखें हम, यदि ए और बी धन पूर्णांक संख्या इस प्रकार की हो तो इसका जो बी ए बी बराबर 125, तो कोष्टक में ए ऋण बी कोष्टक बंद ए धन बी माइनस चार होगा, तो इसका आंसर जो है ए पच्चीस होगा। अगला प्रश्न देखें हम, एक बहुला बहुफलक में छः शीर्ष और बारह कोर है तो इस बहुफलक में कितने फलक होंगे? तो आठ फलक होंगे, सी इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, बड़ा कोष्टक में हमें यहाँ पर दो माइनस तीन, छोटा कोष्टक दो धन तीन, कोष्टक बंद माइनस वन सर्वर कोष्टक का मान है तो यहाँ पर बी दो बटे पाँच होगा। संख्या पचासी तिहत्तर पचहत्तर का घन मूल है तो इसका घन मूल हम जब निकालेंगे तो पंचानवे निकल करके हमको प्राप्त हो जाएगा। सी इसका सही आंसर है। इसके बाद देखेंगे आप एक से लेकर निन्यानवे तक की विषम संख्याओं का योग, सबको हम विषम संख्याओं को एक से लेकर निन्यानवे तक जोड़ेंगे तो उसका सबसे जो सब योग होगा वो पच्चीस सौ होगा। तो ये पच्चीस सौ इसका सही आंसर आ जाएगा। इसके बाद देखेंगे वृत्त के संबंध में पाई बराबर होता है, तो वृत्त के संबंध में पाई बराबर सी परिधि बटे व्यास होता है। इस तरह हम प्रश्नों को हल कर लेंगे। यहाँ पर हम देखें निम्नलिखित में कौन सी संख्या सबसे बड़ी है, तो जीरो सबसे बड़ी यहाँ पर है, क्योंकि ये माइनस में, ये माइनस में एक बटे दो है और यहाँ माइनस, ये सबसे बड़ी जीरो होगी। इसके बाद देखें हम एक हज़ार एक गुणित एक हज़ार एक माइनस नौ सौ निन्यानवे गुणित नौ सौ निन्यानवे बराबर, यहाँ पर इसका सब माइन निकालेंगे हम तो चार हज़ार यहाँ पर डी सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखेंगे तीन अंडर रूट सत्ताईस धन तीन अंडर रूट जीरो दशमलव जीरो जीरो आठ धन तीन अंडर रूट जीरो दशमलव जीरो चौंसठ का मान होगा, तो यहाँ पर सी तीन दशमलव छः होगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, एक स्काउट कैंप में 300 कैडेट्स के लिए 42 दिनों की भोजन सामग्री उपलब्ध है। यदि 50 कैडेट्स उनमें से शामिल हो जाते हैं तो भोजन सामग्री कितने दिन चलेगी, तो यहाँ पर 36 दिन चलेगी, बी इसका सही आंसर है। इसके बाद देखेंगे निम्न में से किसका मान सर्वाधिक होगा, तो यहाँ पर हम देखेंगे तो तीन दशमलव दो बटे पचास का मान सर्वाधिक होगा, हम डी में सही निशान लगा लेंगे। इसके बाद देखेंगे अंतिम प्रश्न इस भाग का कि यदि किसी संख्या का सात बटे तीन प्रतिशत कामा बयालीस है तो वह संख्या होगी, तो वह संख्या क्या होगी, डी एक सौ अस्सी होगी। तो इस तरह हमारे द्वारा नब्बे प्रश्नों के मॉडल आंसर भाग दो में जो प्रश्न पत्र संपन्न हुआ था आपका, उसके लिए बनाया गया है, जिसमें आप इस मॉडल आंसर से आपने कितने सही किए हैं, कितने गलत किए हैं, आपको कितने अंक मिलेंगे, इन सब के लिए एक एक अंक का ये प्रश्न था। नब्बे मिनट के लिए ये प्रश्न मतलब डेढ़ घंटा के लिए इस प्रश्न भाग दो के लिए था और भाग एक के लिए भी नब्बे मिनट का प्रश्न संपन्न हुआ है। तो इस तरह हमारे सारे प्रश्न एक से लेकर नब्बे तक हम इस मॉडल आंसर में हल कर लेते हैं। बच्चों, इस तरह आप अपने अंक आपको कितने मिलेंगे तय कर लेंगे मिलान करके। आशा है इस तरह। इसके बाद हम पार्ट भा, भाग एक के मॉडल आंसर को इसी चैनल पर आपके लिए तैयार रखेंगे। आप इसी तरह चैनल पर बने रहें। धन्यवाद।